हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। कल रात को bitcoin का प्राइस साठ हज़ार डॉलर से नीचे आ गया था और हर कोई थोड़ा सा पैनिक में आ गया था कि क्या ये दोबारे से नीचे तो नहीं जाएगा। लेकिन bitcoin दिखा रहा है एक बहुत बड़ा bullish signal, उस बारे में आपको बताने वाले हैं। और ऑल टाइम तो क्या, इससे आगे भी ये बहुत कुछ छलांग लगा सकता है। और क्या न्यूज़ है, अपडेट है, वो भी आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। साथ के साथ में इथीरियम के अंदर भी हमें जल्दी ही all time high लगता दिख सकता है, इसका भी technical analysis करेंगे। साथ के साथ बात करेंगे Shiba Inu की, और बहुत बड़ी न्यूज़ अपडेट निकल के आ रही है और आने वाले टाइम में हो सकता है Shiba के अंदर हमें और थोड़ा स्पाइक देखने को मिले। तो वो क्या न्यूज़ है और क्या हलचल चल रही है, क्या अपडेट आ रही है, उस बारे में भी आपको बताएंगे। साथ के साथ में बात करेंगे Salman Khan की। Salman Khan ने पहले अपनी एनएफटी लॉन्च करी, अब बात हो रही है कि उन्होंने इंडिया का पहला सोशल crypto टोकन चिंगारी का, जो गारी नाम से है, वो लॉन्च किया है। और क्या है ये चिंगारी और क्या है gari token और क्या हमें फ़ायदा हो सकता है, क्या हम भी कुछ gari token फ्री में ले सकते हैं, वो भी आपको समझाने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो बहुत कुछ है आज की वीडियो में। सबसे पहले वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं bitcoin की। Bitcoin की बात करें तो एक बहुत बड़ा bullish signal इसके अंदर दिख रहा है, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक सीख है। हम लगातार आपके साथ में ये शेयर करते रहते हैं Twitter के ऊपर कि आने वाले टाइम में जब bitcoin के बारे में बात होगी पाँच, दस, बीस साल बाद, तो क्या आप अपने बच्चों को बताओगे, या अगर आपके बच्चे आपसे पूछेंगे तो क्या कहोगे कि अगर आपके पास में bitcoin नहीं है कि पापा जब bitcoin की लूट मची हुई थी तो आप कहाँ सो रहे थे। और इसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल निकल के आया है, ब्राज़ीलियन टोडलर ने जो है साढ़े छः हज़ार परसेंट का प्रॉफिट कमाया है अपने पहली bitcoin की होल्डिंग पे। अब ये स्टोरी क्या है आपको समझिए। जाओ की बात करें जो कि फाउंडर है ब्राज़ीलियन Crypto Exchange के फॉक्सबिट, उसने जब उनकी बेटी पैदा हुई थी 2017 में, एक bitcoin उनको गिफ्ट किया था एज अ न्यू बॉर्न या कह लीजिए इन्वेस्टमेंट के पर्पज से, जब bitcoin का प्राइस था नौ सौ पंद्रह डॉलर। और आज उसकी बात करें तो हमें पता है bitcoin का प्राइस है सिक्सटी टू थाउजेंड डॉलर्स। तो आप समझ सकते हो कि चार पाँच साल में कितनी बड़ी ग्रोथ देखी गई है। तो आने वाले टाइम को आज, आज का इमेजिन मत करो, 2017 अगर मिस कर दिया, आने वाले 2025, 2030, 2035, 2040 में क्या हो सकता है bitcoin का प्राइस आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, या क्या फ्यूचर हो सकता है crypto करेंसी का आप इमेजिन नहीं कर सकते। तो ये अगर इनकी सोच ना होती 2017 में, तो क्या आज ये सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर्स के प्रॉफिट पे होते? आप खुद दिमाग लगाइए। तो आपको यही सोचना है, फ्यूचर का विजन लेके चलना है कि crypto करेंसी क्या कर सकती है। साथ के साथ में बात करते हैं टेक्निकली, एक बहुत बड़ा bullish signal bitcoin दे रहा है। हम सबको पता है, अगर लास्ट टाइम की बात करते हैं जब bitcoin ने अपना all time high बनाया था लगभग सिक्सटी फोर 64,500 डॉलर्स के आसपास। कभी भी किसी भी हफ्ते के अंदर इसने साठ हज़ार डॉलर से ऊपर क्लोजिंग नहीं की थी, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है जो साठ हज़ार का इंपॉर्टेंट जो इसका रेजिस्टेंस है उसके ऊपर ये क्लोज करने में कामयाब हुआ है और एक बहुत बड़ा bullish signal है। अब अगर इमीडिएटली देखते हैं तो इसको रेजिस्टेंस है जो कि 63,000 से लेके लगभग 64,500 डॉलर्स है, जो कि गोल्डन रेशियो भी है और हमारे हिसाब से एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर जाता है और यहाँ क्लोज करने में कामयाब होता है तो खेल खुलेगा और हमारा अगला टारगेट हम लेके चल रहे हैं लगभग 86,000 डॉलर्स के आसपास। लेकिन यहाँ पे नोटिस करना है कि ये एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पे हो सकता है ये थोड़े दिन के लिए स्टे करे, क्योंकि आरएसआई की बात करें वो भी ओवर बॉट पोजीशन के अंदर दिखा रही है। लेकिन जिस हिसाब से पॉजिटिव माहौल बन रहा है या आने वाले तीन महीने हो सकते हैं तो bitcoin का प्राइस 86,000 से एक लाख डॉलर भी हो सकता है। दोस्तों अब बात करते हैं Shiba Inu की। Shiba Inu के लिए रॉबिन हुड जो कि यूएसए का एक बहुत बड़ा एक्सचेंज है जिसके ऊपर वॉल्यूम बहुत ज़्यादा आता है, Shiba Inu को जो है डॉज किलर भी बोला जाता है। अगर उसकी पेटिशन की बात करें तो ढाई लाख जो लोग हैं, ट्रेडर्स हैं, उन्होंने साइन किया है पेटिशन की रॉबिन हुड जो है इसको एक्सचेंज पे अपने लिस्ट करे। और ये जो पेटिशन थी चेंज डॉट ओ आर जी पे की गई थी। आप समझ लीजिए जब लाखों लोग किसी चीज़ के लिए इनिशिएटिव लेते हैं तो क्या हो सकता है, कहीं ना कहीं रॉबिन हुड की नज़र में आ सकता है। ये ऐप और एक्सचेंजेस क्या चाहते हैं कि लोग जिसके अंदर इंटरेस्ट रखते हैं या लोगों का जिसमें हमें लगता है रुझान ज़्यादा है उस चीज़ को वो लिस्ट करते हैं। क्या है कॉइनबेस की बात करें, Binance की बात करें या जो भी जितने बड़े एक्सचेंज हैं, अगर रॉबिन हुड पे यहाँ लिस्ट होगा या न्यू रूमर जैसे निकल के आ रहे हैं तो हो सकता है कि यहाँ से एक और स्पाइक ले। और अभी Twitter पे देखें तो लगभग 10 लाख से ज़्यादा जो है इनके फॉलोअर्स हो चुके हैं, तो यानी कि फॉलोअर्स भी बढ़ रहे हैं, एक हाइप भी इसकी क्रिएट हो रही है और जिस हिसाब से चीज़ें चल रही हैं वो कहीं ना कहीं एक इशारा दे रही हैं कि पॉजिटिव माहौल Shiba Inu के लिए बन रहा है। और साथ के साथ में रात को इलॉन मस्क ने एक ट्वीट किया था, ये फोटो इन्होंने शेयर करी थी और I don't know Shiba Inu इसके बाद में पंप कर गया था। लेकिन अगर मैं टेक्निकली बात करता हूं तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे, हमने आपको शेयर भी किया था कि लगभग 2300 से 2000 के बीच में सपोर्ट है। अगर यहाँ आप एंट्री लेना चाहते हो तो आप एंट्री ले सकते हो और मैं उम्मीद करता हूँ उसके बाद आप कुछ प्रॉफिट के अंदर होंगे। लेकिन अब यहाँ पे देखना है, ये एक रेजिस्टेंस जोन के अंदर है और जो कि आता है लगभग 3000 से 2800 2700 के बीच में। अगर इसके ऊपर मेंटेन करता है तो हो सकता है ये यहाँ से 3200 से 3500 के लिए ट्राई करे और उसके बाद में हो सकता है 5000 के लिए भी ट्राई करे। लेकिन यहाँ समझने वाली बात है, जिस हिसाब से इसने इतनी स्पाइक ली और उसके बाद में यहाँ जो है मेंटेन कर रहा है इस प्राइस को, एक काबिल तारीफ है और इसकी वजह से दिख रहा है कि कहीं ना कहीं लोग इसके अंदर इंटरेस्ट ले रहे हैं। तो एक बहुत बड़ी न्यूज़ है और हो सकता है एलॉन मस्क ने अगर कुछ और इनडायरेक्टली ऐसे ट्वीट किए हो सकता है हमें और पंप भी देखने को मिले। लेकिन अगर सपोर्ट की बात देख रहे हो तो हमारे हिसाब से ये सपोर्ट है और एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट इसको लगभग 1700 से 1500 के आसपास है, तो इस चीज़ पे भी नज़र बना के रखिएगा। अब बात करते हैं Salman Khan की चिंगारी की। चिंगारी या गारी आप कह लीजिए या गैरी आप कह लीजिए, Salman Khan ने लॉन्च कर दिया है फर्स्ट सोशल crypto टोकन। अब इसका है क्या, ये चिंगारी है क्या? चिंगारी जो है एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जैसे कि टिकटॉक होता था। टिकटॉक के बैन होने के बाद में इसकी हाइप क्रिएट हुई और इसके बाद में लगभग चार पाँच करोड़ लोग इसके साथ में जुड़ गए। इसमें कैसे काम करता है वो तो आगे हम आपको दिखाएंगे ही कहाँ क्या चीज़ होती है इसके अंदर। और लेकिन Salman Khan की बात करें तो उन्होंने लॉन्च किया है gari token, जो कि एक रिवॉर्ड प्रोग्राम है और एक एनएफटी मार्केट प्लेस है। अब ये टोकन का पर्पस क्या है, ये आप समझ लीजिए एक ब्लॉकचेन बेस्ड आपका crypto टोकन है। और ये काम क्या करेगा, इसके अंदर जो भी रिवॉर्ड प्रोग्राम होंगे चिंगारी के अंदर, वो आपको उसके अंदर कुछ टोकन्स देंगे, यानी कि आप टोकन के अंदर अर्निंग कर पाओ। और साथ के साथ में एक्सक्लूसिव जो होगा गैरी मार्केट प्लेस भी एनएफटी का वो लॉन्च करेंगे। Salman Khan की एनएफटी या दूसरी जो एनएफटीज होंगी, या हो सकता है जो कंटेंट क्रिएटर हैं उनकी एनएफटी या वीडियो एनएफटी कह लीजिए, एनएफटी तो कुछ भी हो सकती है, तो वो भी आप वहाँ पे उस टोकन को थ्रू रिवॉर्ड पा सकें या बाय सेल कर पाएँ। एक बहुत बड़ी चीज़ है कंटेंट क्रिएटर के लिए कि मोनेटाइज कर सकें अपने कंटेंट को, और वो काम यहाँ पे gari token gari token करने वाला। तो एक बहुत बड़ी न्यूज़ है आने वाले टाइम में जो कंटेंट क्रिएटर है उनके लिए किसी ने सोचा, क्योंकि अगर मैं रील की बात करता हूँ, उन पे पेड पार्टनरशिप ना मिले तो वीडियो बनाए जा रहे हैं, लोगों को पता नहीं है क्यों बना रहे हैं। अगर ऐसे टिकटॉक की बात करें कुछ ऐसा नहीं था। यहाँ पे अगर आप कुछ ऐसा करते हो तो आप अपनी चीज़ों को मोनेटाइज कर सकते हो, यानी कि आप उसका फ़ायदा उठा सकते हो, आपको पैसे भी कमाने का मौका मिले। एक्चुअल में ये ऐप है क्या, आप जो है गूगल प्ले स्टोर पे इसको डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों इस ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप भी डाउनलोड कर सकते हो। ये Chingari app क्या है समझिए, जैसे टिकटॉक है या इंस्टाग्राम पे आपकी रील्स चलाते हो, ऐसे ही यहाँ पे कंटेंट क्रिएटर्स जो हैं वीडियो बनाते हैं। तो इसके अंदर आपके पास में ऑप्शन क्या क्या है, आपके पास में रेफर एंड अर्न का ऑप्शन है। यहाँ पे रेफर एंड अर्न करके आप जो है ढाई हज़ार रुपये आप इनवाइट करके कमा सकते हो, विन कर सकते हो। तो इसको नीचे डिस्क्रिप्शन में रेफरल लिंक है, उससे फॉलो कर लीजिए। साथ के साथ में जो वॉलेट है ना वहाँ पे है, जैसे ही आप साइन अप करते हो तो हंड्रेड कॉइन्स मिलते हैं, तो आप कन्वर्ट कर सकते थे रियल मनी के अंदर, रिडीम कर सकते थे। लेकिन अब जो लग रहा है, जैसा कि जब gari token आएगा तो जो भी कंटेंट क्रिएटर होंगे तो हमें उम्मीद है कि उनको जो भी कंटेंट वो रिवॉर्ड होगा या रिवॉर्ड प्रोग्राम चलाएंगे उसके लिए वो टोकन डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे और उसको आप कन्वर्ट कर पाओगे या एक्सचेंज कर पाओगे रियल मनी के अंदर। तो बहुत सारे स्कीम्स ये लगातार चलाते रहते हैं रेफ़र करने के लिए, या वॉलेट में आप वीडियो देखते हो, लाइक करते हो या शेयर करते हो, तो ये सारी चीज़ों के लिए हमें उम्मीद है कि ये gari token या गैरी टोकन को यूज़ कर पाओगे। तो अगर कुछ कॉइन्स अर्न करने का मौका मिल रहा है तो क्यों छोड़े, और एक हज़ार कॉइन जो है लगभग एक रुपये के होते हैं। तो आने वाले टाइम में हो सकता है कॉइन की वैल्यू बढ़े, तो हो सकता है आने वाले टाइम में और भी आप कमा सको, तो इसका भी आप फ़ायदा उठाना बिल्कुल मत भूलिए। अब दोस्तों बात करते हैं इथीरियम की। इथीरियम के लिए हर कोई वेट कर रहा है कि अपना कब ऑल टाइम हाई बनाएगा या ऑल टाइम हाई के आसपास जाएगा। लेकिन आप देखते हो कि अगर जब भी चार हज़ार डॉलर के आसपास आता है, एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस भी है और ये एक टेक्निकल रेजिस्टेंस भी निकल के आ रहा है इस टाइम पे। अगर आप देखते हो दो बार ऐसा मौका आ चुका है कि चार हज़ार डॉलर के पार गया लेकिन वहाँ मेंटेन नहीं कर पाया, और ये तीसरा मौका है और हर कोई इंतज़ार कर रहा है क्योंकि ये क्लिक कर सकता है एक बहुत बड़ा ऑल सीजन आने वाले टाइम में। और इस महीने एक अपग्रेड होनी है इसके अंदर, तो आप उम्मीद कर सकते हो उससे भी थोड़ी सी हेल्प मिलेगी इथीरियम के प्लेटफॉर्म को इम्प्रूव होने में। लेकिन अगर मैं टेक्निकली बात करता हूं तो चार हज़ार डॉलर इसको एक रेजिस्टेंस है, अगर इसके ऊपर क्लोज करता है तो ये विद इन नो टाइम आपको लगभग forty three hundred to forty four hundred dollar दिख सकता है, जो कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अगर मैं सपोर्ट की बात करता हूँ तो इमीडिएट सपोर्ट जो इसको मिल रही है वो लगभग thirty seven hundred fifty dollars के आसपास मिल रही है, और अगर ये अपने forty three hundred dollar forty four hundred dollars के पार जाता है तो हम अब इसका अगला टारगेट लगभग पाँच हज़ार से पचपन सौ डॉलर देख रहे हैं। और अगर हाई बनी तो हो सकता है यहाँ से फिफ्टी परसेंट और ये बढ़ जाए और लगभग छः हज़ार डॉलर के आसपास दिखे आने वाले अपने ऑल्ट सीज़न के अंदर। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए Twitter, Telegram, व्हाट्सएप जहां आपका मन करे, और चैनल पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करके जाइएगा। Telegram का जो हमारा यूजर नेम है वो है at the rate Bitcoin expert India. ध्यान रखिए अगर आपने ऑलरेडी हमें जो है फॉलो किया हुआ है तो यूज़र नेम एक बार जाके चेक कीजिए, कहीं आप स्कैमर के जो चैनल पे तो नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे नाम से आईडीओ या आपको पर्सनल मैसेज करके इन्वेस्टमेंट करने के लिए बोलेंगे और आपसे पैसा स्कैम करने की कोशिश करेंगे। हम हमारी जो भी सर्विसेज है फ्री है, हम किसी से कोई भी पैसे नहीं लेते हैं। तो इसको भी फॉलो कर लीजिए, नीचे Twitter और Telegram का लिंक भी दिया हुआ है। तो दोस्तों अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।